दरवंगा में 40 बरसी बैक्ती का पोकर से पानी निकालने करम में करेंट लगने से हो गई दरदनात मौत जियां दरवंगा के बालपटी ओपी छेतर के तारसराई मूरिया की है जहां नदी से पानी निकालने करम में नदीम आहमद नामक 40 बरसी बैक्ती को क्रेंट लगने से मौत हो गई वही बताया जा रहा है कि नदीम पोखर में मचली पालन का काम किया करते थे नदीम वही उस पोखर में पानी का जलस्तर बढ़ने कारण नदीम मोटर के द्वारा पानी बाहर निकाल रहे थे उसी करम में नदीम को क्रेंट लगा जिसे क्रेंट कर जटके से नदीम पोखर में जाक गिरे जहां उनका दम घुटने से घर्दनाक मौत हो गई वही मोट के बाद पूरे इलाका में धर्कम मच गया पडिजन का भी रोरो कर पुरा हाल था इधर नदीम अपने पीछे तिन लड़का और एक लड़की छोड़ चले गए वही नदीम का कमाई से घर चल रहा था बाबू आपके आप बहुत लोग आएं आपको कुछ पता है क्या हुआ है अपको पता है आप रो रह थे सबर से हैं आप क्या नाम है बटा आपका सुमेद नाम है एक कैसे करेंट लग गया इनको बगल में एक पोखर है इनकी है मस्जिद में सेमाही के लिए जैक अनय मचली रखते थे आवसी को पानी को निकाल रहे जी पानी को लेगा तो मोटर से इसके उनको करेंट लगा पोटर जो चल ला तो कि अंतार अकर अधे लग क तक्रिवें के लिए तुछ फुरा खांदान दॉंत थे डीने को गोरे सिवीचिफ दिल्दी मॉड़ पार तुछ तॉय। कीतने ुमर रही होगी haiCER? तरिवन पोट्टि है नाम किया था पुरा इन सा डलफी डलफी कहते हैं लेकिन असल नाम तरिवा गया है नदीम हमाद यह कहां कुण सा है यह मुर्या मुर्या ठाना भालपट्टी ओपी कितने बच्चे थी इनको शादी इनकी खर्रा थी बच्चे कितने हैं तीन लड़का ए अपने अच्छे और अच्छा माहौल छोड़ा यहां आपने चचा का नाम जो ही बाई इनके मदला वाली और यह बताइए कि यह घटना कितने बज़े की होगी और आपका नाम मेरा नाम मुहम्मद एजाद करीम शौकस सुंदर बूर यह पानी निकल वा रहता है अब सब्भाई सब्भाई मेटिकल से चुरे हैं इनका अच्छुना बिजनेस भी था मचली का जी यहां वही तो बुले हैं अच्छे माई चलिए जीए जीए